अगर लाइफ में ना कुछ एक्स्ट्रा मिल जाए तो उसकी खुशी अलग होती है, जैसे चाय के साथ एक्स्ट्रा बिस्किट,
गोलगप्पे के साथ एक्स्ट्रा सूखी पूरी।
आलू पराठा के साथ एक्स्ट्रा मक्खन।
और फरवरी में गवर्नमेंट एस्पिरेंट के प्रिपरेशन के लिए एक एक्स्ट्रा दिन यहाँ सभी गवर्नमेंट एग्जाम की सुपर कोचिंग पर मिल रहा है अप टू 90% ऑफ। इतना ही नहीं, फाइनल सिलेक्शन होने पर पाइए 100% रिफंड।
मे बी शायद ऑडियो का कुछ इशू होगा, बट अभी आई होप कि आवाज़ मेरी आ पा रही होगी, सो प्लीज़ एक बार कंफर्म कीजिएगा। Yes, I am audible to everyone. Yes, हाँ, वॉइस नहीं आ पा रही है। यस यस, बिल्कुल मैं जानता हूँ थोड़ा कुछ इशू हुआ है वॉइस का, तो एक बार मैं करेक्ट कर लेता हूँ, बस मुझे एक सेकेंड दे दीजिएगा ये, ठीक है। और बाकी तो सारी चीज़ें ठीक है ना, और तो कोई किसी प्रकार की इसमें डिस्टर्बिंग नहीं है। हाँ बिल्कुल, ये जो ऑडियो का इशू है इसको देख लेते हैं। और चलिए गाइस, आई होप कि अभी आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे होंगे, ऑडियो का कोई बहुत बड़ा इशू नहीं होगा एवरीवन ना। और हाँ कोई बात नहीं गाइस, बस स्टार्ट कर रहे हैं, बस इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व हो जाने दीजिए। आई होप कि अभी आवाज़ आ रही होगी, ठीक है? आज दूसरे माइक से ही पड़ेगा मुझे, कोई बात नहीं। आई होप कि अभी ठीक होगा, ऑडियो वीडियो सब कुछ फाइन है, कोई इशू नहीं है। और स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग आज के सेशन। तो दोस्तों आपको मालूम है कि ये सेशन डेली होता है, Monday to Friday, Saturday Sunday हम लोग कवर करते हैं आपके लिए स्पेशल लेक्चर्स। और बाकी आप लोगों के लिए एक बेहतरीन सेशन की शुरुआत हम लोग कर ही चुके हैं जिसका नाम है SSC JE civil mechanical. तो ये सीरीज़ लगातार चल रही है आपके एक बेहतरीन, और ये सारे आपके सुपर कोचिंग कोर्सेज हैं, तो आप बिल्कुल हमारे साथ जुड़ सकते हैं, अपने जो आगामी एग्जाम है उनकी तैयारी बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। जो आपके आरआरबी की भी वैकेंसी आई हुई है, जेई की, एएलपी की, टेक्नीशियन की, के लिए भी इस समय लाइव कोर्सेज गोइंग ऑन है, आप उनके लिए भी इनरोल कर सकते हैं। कूपन कोड आप लगा सकते हैं S H I V K T to get the maximum discount, ठीक है। तो याद रखिएगा इस समय अभी आपका चल रहा है लीप ऑफ द फेथ, यानी कि एक्स्ट्रा दिन एक्स्ट्रा ऑफर, तो आप बिल्कुल इसके लिए इनरोल कर सकते हैं। और कूपन कोड SHIVKT, सारे कोर्सेज की जानकारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर के इनरोल कर लीजिएगा। और बिल्कुल कल से आप बिल्कुल चाहें तो हमारे साथ जुड़ करके पूरी चीज़ें, सारे सब्जेक्ट डिटेल। चलिए, अभिषेक जी, पुष्पेन जी, युवराज, प्रतुल, एस के ठाकुर, अरविंद, शुभम, सोनाली, सभी का वेलकम गाइस, सभी का वेलकम, सभी को नमस्कार। सब कुछ ठीक है? अब एक बार देखो सेशन को लाइक कर दीजिए, अटेंडेंस मार्क कर दीजिएगा। और शुरुआत में दिक्कत थी बट आई होप कि अब सब कुछ ठीक है, अब सब कुछ ठीक है ना। अभी वॉइस वगैरह का कोई इशू नहीं है, अभी हम लोग सब ठीक हैं, ऑडिबल हैं, विजिबल है, सब कुछ। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, और ये जो सबसे पहला क्वेश्चन है ये पूछ रहा है which of the following event made the English East India Company the legitimate master of the Suba Bengal. तो देखिए हमारे, अगर मैं बात करने जाऊं इतिहास में कुछ इंपॉर्टेंट बैटल्स हैं जिन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, और इन इंपॉर्टेंट बैटल्स की अगर मैं बात करने जाऊं ना, ठीक है, इन इंपॉर्टेंट बैटल्स की अगर मैं बात करने जाऊं तो इसमें देखिए आप पढ़ते हैं एक बक्सर का युद्ध, एक पढ़ते हैं प्लासी का युद्ध, ठीक है, फिर पढ़ते हैं आप फर्रुखसियर वाला 1717 का, ठीक है, जो फरमान था, और एक पढ़ते हैं इब्राहिम खां का फरमान। अब इसमें पूछ रहा है दोस्तों कि event made the East India Company the legitimate master, तो इसके लिए जो दोस्तों याद रखिएगा वो बक्सर का युद्ध है। बक्सर के युद्ध के बाद आपने पढ़ा होगा कि दोस्तों ये अपने आप में क्या होती है, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद।
तो आपने पढ़ा होगा कि एक इलाहाबाद की संधि होती है और इस इलाहाबाद की संधि के तहत जो होती है आपकी 1765 में, जो ब्रिटिश होते हैं उनको बंगाल का सूबा मिल जाता है, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, ये सारे एरियाज पर उनको आपने पढ़ा होगा कि अधिकार मिल जाता है और इन सारे एरियाज में उनको टैक्स को और एडमिनिस्ट्रेशन को ऑपरेट करने का राइट्स मिल जाता है। ठीक है, तो ये जो बक्सर का युद्ध था जिसमें आपने पढ़ा है कि तीन राजाओं का अलायंस था, जिसमें एक तरफ अवध के नवाब थे शुजाउद्दौला, दूसरी तरफ बंगाल के नवाब थे जिनका नाम था मीर कासिम, और फिर एक तरफ थे आपके मुगल राजा शाह आलम द्वितीय। और ये तीनों राजाओं का गठबंधन पराजित किया जाता है अंग्रेजों के द्वारा हेक्टर की अध्यक्षता में, आपने पढ़ा होगा। और उसके बाद इलाहाबाद की संधि होती है और फाइनली यहाँ पर एक डिप्टी नवाब रिप्रेजेंट अपॉइंट किया जाता है ब्रिटिशर्स की तरफ। ठीक है, तो डेफिनेटली बैटल ऑफ प्लासी और बक्सर में ही सबसे ज्यादा लोगों को कंफ्यूजन होता है, बट अगर आप इसको अच्छे से पढ़ के देखने का, समझने का प्रयास करेंगे तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है बैटल ऑफ बक्सर। प्लासी को और बक्सर को ही देख के कंफ्यूजन होता है, तो ये क्वेश्चन कई बार लोगों को कंफ्यूज किया हुआ। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिएगा दोस्तों और जरा बताएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। Where did the Dutch establish their first colony in India, जरा बताएगा कि इसका सही आंसर। प्रवीण जी, शुभम जी, साधना, सभी को नमस्कार, सभी का वेलकम। जरा बताइएगा कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा और आप लोग किस ऑप्शन को टिक। सिंपल सा क्वेश्चन है यार, है ना, बहुत ईजी है, मुझे लगता है सिंपल है, ईजिली हो जाना चाहिए। सभी लोग ट्राई करेंगे। ठीक है गाइज, इसमें जब हम लोग सही क्वेश्चन की बात करते हैं तो देखिएगा जरा। देखिए डच, डच के बारे में बेसिक क्वेश्चन क्या होता है, तो डच हैं आपने पढ़े होंगे, ये हॉलैंड से या फिर नीदरलैंड से आते हैं। कहाँ से आते हैं? हॉलैंड या नीदरलैंड से आते हैं। बहुत ही कॉमन पॉइंट है, सभी को मालूम है। केम मतलब ये आए कब, तो आपने पढ़ा है 1602 के आसपास आते हैं। और लीव इंडिया, उन्होंने भारत को जो छोड़ा है वो बेदरा के युद्ध के बाद सत्रह सौ उनसठ में। ठीक है, अच्छा अब इनकी जो सबसे पहली फैक्ट्री देखोगे दोस्तों वो कहाँ रहती है? मसूलीपट्टनम आंध्रा। की जो सबसे पहली फैक्ट्री देखने को मिलेगी वो मसूलीपट्टनम आंध्रा में। तो इससे जुड़े हुए क्वेश्चन यही होते हैं सबसे, ये कहाँ से आए थे, तो हॉलैंड या फिर आप बोलते हैं याद रखिएगा नीदरलैंड से।
और टाइम पीरियड क्या था, 1602। और उसके बाद इन्होंने सबसे पहले कहाँ स्थापित की अपनी फैक्ट्री, तो याद रखिएगा there is a Masulipatnam Andhra में। अगला सवाल है, in 1498 Vasco da Gama a Portuguese explorer had discovered a route to, पूछा गया है कि चौदह सौ अंठानवे में पुर्तगाली खोजकर्ता वास्को डी गामा ने किस चीज के लिए एक मार्ग की खोज, जरा बताइएगा, भारत के लिए, ऑस्ट्रेलिया के लिए, चाइना के लिए या जापान के लिए। इसमें से आप लोग किस ऑप्शन को टिक करने जाएंगे, वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा या फिर four, which one is the right answer. सभी को वेरी गुड आफ्टरनून, हरिकेश्वर जी नमस्कार, सभी का स्वागत गाइस, सभी का अभिनंदन। आ, यार बहुत ही सिंपल सा है, मतलब इसमें तो कोई कंफ्यूजन है ही नहीं, ठीक है। आप सभी जानते हैं कि जी हाँ, इन्होंने जो खोज की थी वो इंडिया के लिए, ठीक है। तो एक्चुअली आपने पढ़ा होगा कि हमारा जो प्यारा भारत था, इसका already Cape of Good Hope तक यहाँ पर व्यापार होता था। अरब सागर से ऑलरेडी भारतीय व्यापारी जाते थे और ये जो केप ऑफ गुड होप आपने पढ़ा है, जो दक्षिण अफ्रीका का सिरा था, यहाँ तक ऑलरेडी भारत के व्यापारी व्यापार करते थे। वास्को डी गामा यहाँ पर पहुंचता है, इससे भी पहले कई आपके ऑलरेडी पोर्तुगीज नाविक यहाँ पर पहुंच चुके थे, लेकिन यहाँ से जो आगे जाने के रास्ता है वो कौन दिखा देता है, वो आपको एक गुजरात का व्यापारी दिखा देता है। और फाइनली आपको मालूम है ये कहाँ पर पहुंच जाता है, कालीकट। ये सवाल कई बार आ चुका है एग्जाम में कि ये कालीपट कालीकट पहुंचता है और वहां के राजा का नाम था जमोरिन, और वहां पर आपको मालूम होगा कि ये 60 टाइम प्रॉफिट अर्न करता है जो भी जीतकर दोबारा से यूरोप में बेचता है। अगला सवाल है, भारत में प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना किनके द्वारा की गई थी? भारत में आप कह सकते हैं दोस्तों टोबैको, भारत में इसको लाने का जो क्रेडिट है, पोटैटो, ठीक है, पोटैटोज हैं, टोमेटोज हैं, ठीक है, और चिली की अगर मैं बात करने जाऊं, रेड चिली हो गया, और ये प्रिंटिंग प्रेस, इन सभी चीजों को इंट्रोड्यूस करने का जो क्रेडिट जाता है वो किसको जाता है, दैट इज टू पोर्तुगीज। याद रहेगा सभी को, ये किसको जाता है, पोर्तुगीज को जाता है, ठीक है, यस यस। तो right answer that is very clear, I hope कि सभी को समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा हम लोग किस ऑप्शन को टिक करने जाएंगे, that is a Portuguese is the right answer, option three is the right answer, ठीक है। चलिए अगले सवाल में चलेंगे। In 1600 the East India Company acquired a chartered from which ruler? क्या तो जरा बताइएगा किस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा और किस ऑप्शन के साथ आप सब, तो विच वन इज करेक्ट, सभी लोग ट्राई करेंगे जरा, इसमें से हम लोग किस ऑप्शन को सही टिक करने जाएं, which one is right everyone. और जितने भी लोग हैं जिन्होंने अभी तक अटेंडेंस मार्क नहीं की है, मैं सभी को बोलूंगा कि everyone hit the like button and yes mark your attendance. तो देखिए आपने मालूम होगा कि एक मर्चेंट एडवेंचर्स करके आपकी ये कंपनी बनती है, ऑर्गेनाइजेशन बनती है, और इस ऑर्गेनाइजेशन का निर्माण आपको मालूम है कि कब होता है, पंद्रह सौ निन्यानवे में एक एक्ट पास होता है। और ये कौन थी? हाँ, एलिजाबेथ, ठीक है। तो याद रखिएगा she was also the share holder in this company. तो इन्होंने आपको मालूम होगा कि पंद्रह साल के लिए फिफ्टीन इयर्स के कॉन्ट्रैक्ट पर एक व्यापारियों के ग्रुप को, व्यापारियों के दल को, यानी कि जो मर्चेंट एडवेंचर्स करके ये कंपनी थी, इसको इन्होंने परमिशन दे दिया था कि जाओ जी लो अपनी जिंदगी, और जो केप ऑफ गुड होप है अफ्रीका का, उसके ईस्ट डायरेक्शन में व्यापार कर सकते हो और पैसा ही पैसा कमाना है ना, रातों रात पैसा डबल कर लेना अपना। लेकिन जो पैसा डबल होगा, जो आप पैसा कमाओगे, उसमें मेरा भी शेयर होल्डर हो, शेयर, शेयर होगा। तो रानी याद रखिएगा उसमें खुद भी शेयर थी, और ये जो परमिशन दी गई थी ये शुरुआत में कितने के लिए दी गई थी? हाँ जी हाँ, ये परमिशन शुरू में फिफ्टीन ईयर्स के लिए। कभी भी बोलता है ईस्ट इंडिया कंपनी तो याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो एक्ट है ये आपका कब आया, पंद्रह सौ निन्यानवे। इस्टेब्लिशमेंट आपकी कब होती है तो आपको मालूम है सोलह सौ में। और जब ये स्थापना होती है तो याद रखिएगा ये पूछा जाता है कि इंडिया में राजा कौन था। इंडिया में जो सबसे बड़ा किंग उस समय शासन कर रहा था दैट वाज द अकबर. ये क्वेश्चन बार बार आ चुका है, तो ये बार बार आ चुका है। अच्छा हाँ, अकबर के टाइम पीरियड में। दूसरा क्वेश्चन इससे जुड़ा हुआ एक और बनता है कि ये जो रानी विक्टोरिया है ये इनका लेना देना किससे है? तो इनका लेना देना अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट से, ठीक है। ये क्वेश्चन भी कई बार आया है कि जब भारत में अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट हुआ, पहला सिपाही विद्रोह होता है, तो उस समय ब्रिटेन में रानी के पद के तौर पर कौन होता है? तो याद रखिएगा रानी विक्टोरिया। दोस्तों अगला सवाल है, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना भारत में किस स्थान पर की गई? ठीक है, इसमें और भी शायद राजा होंगे, जेम्स प्रथम, जेम्स प्रथम याद होंगे कि जेम्स प्रथम ने जहांगीर को चिट्ठी भेजी थी और लिखा था उसमें फूल नहीं है ना, मेरा खत है। तो <clears throat> और उसके बाद जहांगीर ने भी रिप्लाई दिया था, चिट्ठी आई है आई है। तो आपने पढ़ा होगा कि आ, कैप्टन विलियम हॉकिंस और थॉमस रो भारत में आते हैं चिट्ठियां लेकर के सोलह सौ आठ में और सोलह सौ पंद्रह में, और फाइनली अंग्रेजों से मतलब मुगल राजाओं से परमिशन ले लेते हैं भारत में फैक्ट्रीज स्थापित करने। अब इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ठीक है, ज्योग्राफी फाउंडेशन से। तो बेटा राहुल फिर तो आपको उसी में आना पड़ेगा, ठीक है, आप फिर मिलिए मेरे से, पेड सेशन में आइए, वहाँ पर मैं सारी चीज़ें डिटेल में बताता हूँ। तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना भारत में किस स्थान पर की गई थी, और इसका जो राइट आंसर है दैट इज ऑप्शन, ठीक है, one is the right answer. तो आपको मालूम है दोस्तों कि ये जो फ्रेंच है ये भारत में कब आते हैं, तो आपने पढ़ा होगा कि इनका जो टाइम पीरियड है सिक्सटीन सिक्सटी फोर होता है।
और एक कोलबर्ट नाम का, आपने पढ़ा होगा कि एक कोलबर्ट नाम का जो आ, मतलब ये फ्रांसीसी होता है, ये भारत में इसकी फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करता है। तो ये जो एक्चुअली कोलबर्ट था, ये वहाँ के राजा, याद रखिएगा, जिनका नाम था लुई फोर्टीन, तो ये लुई फोर्टीन का अधिकारी था। ठीक है, तो लुई फोर्टीन को पता चलता है कि देखो अंग्रेज भी पहुंच गए हैं, पोर्तुगीज भी पहुंच गए हैं, डच भी पहुंच गए हैं, डेनिश यानी कि हमारे जो भी सगे संबंधी भाई हैं वो सारे भारत में पहुंच करके पैसा डबल कर रहे हैं। तो भी वो भी पूछता है कि भाई साहब हमने भी कुछ तूफानी करना है, ये दिल मांगे मोर, और तुम भी कुछ नया करो। तो अपने फाइनेंस मिनिस्टर को परमिशन परमिशन देता है कॉलबर्ट को, जाओ भारत में एक कंपनी स्थापित करो। तो आपको मालूम है कि 1664 में कंपनी स्थापित करते हैं, लेकिन आपने पढ़ा होगा कि ये लीव कर देते हैं भारत को, और वो भी कब, दैट वाज द 1954, पौंडीचेरी तक इनके अधिकार रहते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है इनका और अंग्रेजों का एक युद्ध जिसका नाम है वांडीवास, तो आपने पढ़ा होगा 1760। 1760 में इनकी ताकत कमजोर हो जाती है कार्नाटिक बैटल और वांडीवास के युद्ध के बाद, और फाइनली पंद्रह सौ चौवन में भारत को छोड़ देते हैं। ऑप्शन वन इज राइट. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछा गया है कि where was the first iron and steel industry of India was established. Bajrang Dal, भाई बजरंग दल की बातें क्यों चल रही हैं, तो इसका जरा सही आंसर बताएंगे सभी। चलिए क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ऐसे ही करते रहिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे से आंसर कर रहे हैं। अच्छा अच्छा, मैं तो भूल ही गया था कि आज आठ फरवरी है भाई, आज कौन सा दिन है? आ, तभी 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 मैं सोचूं, कल मैं बाहर मार्केट में निकला तो देखा सड़क के किनारे बहुत सारे फूल बिक रहे थे। हो हो, तभी तभी, ओके, मतलब ये तो एक अलग ही अलग ही सीजन स्टार्ट हो चुका है, है ना, युवाओं के जीवन का सबसे ऊर्जावान सीजन। चलिए युवाओं, लगे रहिए तरक्की में, लेकिन पढ़ना मत छोड़िए, है ना, पढ़ना मत छोड़िए, सावधान रहिए, है ना, सावधान रहिए। और जब भी इधर उधर भटकिए तो क्या करिए कि अपने पास एक लाल वो लेकर के रखिए, है ना, वो डालने के लिए गले में तौलिया रखिए, और तिलक लगाने का भी कुछ अरेंजमेंट रखिए कि कभी अर्जेंसी में कुछ करना पड़े तो बस तुरंत रूप परिवर्तित हो जाए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, पिटाई खाने से तो बच जाओगे, ठीक, that is option second is the right answer. ठीक है, जम जमशेदपुर, ओके, भारत का पहला लोहा और इस्पात उद्योग कहाँ स्थित है? जमशेदपुर। ठीक है, तो आपको मालूम है जमशेदपुर आपकी पूरी की पूरी बिल्कुल आप कह सकते हो इंडी स्टील इंडस्ट्री है टाटा की यहाँ पर, और आप इसको इंडस्ट्रियल सिटी के नाम से जानते हैं, इंडस्ट्रियल सिटी के नाम से जानते हैं। और दूसरा आपने पढ़ा होगा इसके बारे में, इंडस्ट्रियल सिटी तो चलो ठीक है, ठीक है, हमने मतलब बोला ही बोला है। इसके अलावा इससे जुड़ा हुआ जो सबसे इंपॉर्टेंट है, आप पढ़ते हो कि एक नदी है जिसका नाम है सुवर्ण रेखा। तो ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है कि कौन सी इंडस्ट्रियल सिटी है जो सुवर्ण रेखा नदी के किनारे है दोस्तों। ठीक है, चलिए काफी सारे लोगों ने यहाँ पर सही आंसर किया है, वेरी गुड गाइस। ठीक है, चलिए अगला सवाल। चलिए काफी सारे लोगों के देखिए यहाँ पर ऑप्शन, यस यस, ठीक है रचित, बिल्कुल आपका तो मुझे पहले ही मालूम है, पहले ही मालूम है मुझे। जी हाँ, टाटा के द्वारा बिल्कुल। <laughs> एक मिनट एक मिनट रुक जाइए जरा, हमारे कुलदीप साहब ने एक बहुत ही बेहतर यहाँ पर पूछा है पिछले सवाल में, भारत का पहला लोहा और इस्पात उद्योग कहाँ स्थापित किया गया? हाँ ये बिल्कुल बात सही है, प्राइवेट बोलता तो जमशेदपुर आप बिल्कुल बोलते, बिल्कुल सही है। किस युद्ध में ब्रिटिश द्वारा डच सेना को निर्णायक रूप से पराजित किया गया था? यार ये ऑलरेडी आपको मालूम है, ठीक है, ये सब लोग आप पढ़ चुके हो। तो बैटल ऑफ एंग्लो मैसूर आपने पढ़े होंगे दोस्तों, ये तो टोटल चार होते हैं, ये टोटल चार होते हैं, ठीक है। बेदरा का युद्ध आपको मालूम है कि आपने पढ़ा है सत्रह सौ उनसठ, और इसमें सत्रह सौ उनसठ में अगर मैं बात करने जाऊंगा तो आपने पढ़ा होगा दोस्तों डच वर्सेस कौन सा होता है दोस्तों, डच वर्सेस ब्रिटिश। ब्रिटिश इसमें जीत जाते हैं और डच इसमें पराजित हो जाते हैं, ठीक है, और फाइनली इनको भारत छोड़ना पड़ता है, ठीक है। तो ये एक काफी इंपॉर्टेंट बैटल होते हैं और मैंने ये सभी इंपॉर्टेंट बैटल बनाए बताए हैं कि जो इंपॉर्टेंट बैटल है वो प्लासी का याद रखिएगा सत्रह सौ सत्तावन का, और उसके बाद सत्रह सौ साठ का वांडीवास वाला युद्ध, ठीक है। तराइन का भी याद रखना है दोस्तों सत्रह सौ इकसठ जहाँ पे मराठा पावर कमजोर हो जाती है, फिर सत्रह सौ जो चौसठ है बक्सर का युद्ध, और ये जो सत्रह सौ उनसठ है ये वेदरा का युद्ध, ठीक है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। अगले सवाल में देखिए कि जरा पूछा गया है कि Alfonso de Albuquerque was the second governor general of Portuguese in India and he is credited with, तो जरा बताएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा, which one is the right answer, ठीक है। यस, बेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ, और बेदरा के युद्ध के बाद जो आपके डच होते हैं ये अंग्रेजों से पराजित हो जाते हैं। पोर्तुगीज बहुत पहले ही पराजित हो चुके थे 1612 में, और उनकी शक्तियां जो होती हैं अंडमान निकोबार और वो दादर नगर हवेली और गोवा तक सीमित रह जाती हैं। फिर आपके डच पराजित हो जाते हैं सत्रह सौ उनसठ में, 1760 में फ्रांसीसी पराजित हो जाते हैं। बचते डेनिस हैं। डेनिस फाइनली आपने पढ़ा होगा अठारह सौ उनहत्तर के आसपास अपनी सारी फैक्ट्रियां बेच देते हैं अंग्रेजों को और फिर वो चले जाते हैं दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है आई होप कि आपको मालूम होगा, that is a policy of imperialism. तो ये जो अल्फांसो दी अल्बुकर्क पढ़ रहे हैं, आखिर इंपीरियलिज्म का मतलब क्या होता है कि आपने पढ़ा होगा कि भारत में एक साम्राज्यवाद की नीति, कि हम लोग कॉमर्शियल एक्टिविटी से इंपीरियलिज्म में जा रहे हैं। तो आपने पढ़ा होगा कि ये जो पोर्तुगीज था ये सेकेंड गवर्नर था, एंड कैप्चर आपने पढ़ा होगा कैप्चर गोवा, इसने क्या कर लिया, गोवा को कैप्चर कर लिया, और वो भी कब आपने पढ़ा होगा तो ये 1600 कब करता है, 1610 में कैप्चर कर लेता है, और वो भी कब कहाँ से, तो फ्रॉम के आदिल शाह, आदिल शाह, और जो आदिल शाह था ये कहाँ का राजा था, बीजापुर। शायद मैंने डेट यहाँ पे गलत की है बच्चों, 1610 नहीं है, यहाँ पे याद रखिएगा 1600 कितनी है, बारह सौ पंद्रह सौ दस है। प्लीज इसको थोड़ा करेक्ट कर लेते हैं हम लोग, 1510 हो जाएगा। हाँ ये डेट थोड़ी सही करनी पड़ेगी, दैट इज पंद्रह सौ दस, इज फिफ्टीन टेन। अभी को उम्मीद है कि अभी सभी को नहीं, ठीक है। ब्लू वाटर जो ट्रीटी है वो लेकर के आता है अल्फांसो दी अल्बुकर्क नहीं, फ्रांसिस्को डी अल्मोड़ा। जो ब्लू वाटर ट्रीटी है ये लेकर के आता है फ्रांसिस्को डी अल्मोड़ा। फ्रांसिस्को जी जो अल्मोड़ा था यानी कि पहला पोर्तुगीज गवर्नर था, वो ब्लू वाटर ट्रीटी लेकर के आ गया और साथ में उसने कुछ कार्टेज सिस्टम, टैक्सेशन सिस्टम लगा दिया अरब सागर पर, जो एंट्री और एग्जिट टैक्स था जहाजों पर वो लगा दिया था, ठीक है। तो ये सिंपल क्वेश्चन, ऐसा डिफिकल्ट गाइज नहीं है, ठीक है। वो फ्रांसिस्को डी अल्मोड़ा है और ये आपका अल्फांसो डी अल्बुकर्क। तो फ्रांसिस्को डी अल्मोड़ा की ज्यादा अचीवमेंट नहीं है, बट हाँ ये कह सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग नेवर नेवी और पावर फोर्सेस होने की वजह से उसने अरब सागर पर टैक्स लगाया, एक टोकन और कार्टेज सिस्टम को स्टार्ट किया जिसको आप ब्लू वाटर ट्रीटी बोलते हैं। लेकिन जो अरबुकर्क था, अल्बुकर्क, इसकी कृष्णदेव राय जो विजयनगर का राजा था इससे अच्छी बनती थी, और कृष्णदेव राय की मदद लेके उनको तोपें प्रोवाइड की और उनसे मदद ली और उनसे मदद लेकर के बीजापुर के राजा आदिल शाह को पराजित कर दिया। अगला सवाल है, पुर्तगाल के पहले गवर्नर थे जिन्होंने ब्लू वाटर की नीति पेश की थी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, which one is the correct answer. तो आई होप कि अब इसमें ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत है ही नहीं, आप समझ चुके हो, that is option second is the right answer. यार ये जितने भी लोग गलत करेंगे ना भाई, इन लोगों को तो सच में इन लोगों का कुछ नहीं हो सकता।
इस साल भी फरवरी में इनका कुछ नहीं हो सकता, अगले साल भी कुछ नहीं। तो ये जस्ट अभी मैंने कवर कराया ना ये क्वेश्चन तो, ठीक है, अभी आपको पढ़ाया ये जो कार्टेज सिस्टम होता है, ये सारी जो चीजें होती हैं, ये कौन कैसे क्या स्टार्ट करता है दोस्तों, ठीक है। तो जरा बताइएगा कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, which one is the right answer. तो देखिए ये क्वेश्चन अपने आप में बहुत मतलब इंपॉर्टेंट है, option second is right, Francisco de Almeida is the right answer. अगला सवाल देखिएगा दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है कि which of the following was the initial slogan of the East India Company. Terrain only है, ट्रेड एंड टेरेन है, नॉट टेरेन ट्रेड है, या फिर none of these, which one is right. देखते हैं कि कितने लोग इसको सही कर पाते हैं। Trade and terrain, not terrain trade, या none of the above. Simple सा आंसर, इजीली मुझे लगता है कि आप बिल्कुल सही आंसर कर सकते हैं, दैट इज ऑप्शन थ्री, तो नॉट टेरेन एंड ट्रेड, ठीक है, याद रखिएगा ये इस क्वेश्चन का कैसा हो जाएगा, ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, that is option three is the right answer दोस्तों, ठीक है, option three is the right answer, ठीक है। तो इनका जो था पहला मतलब टेरेन, ट्रेड एंड टेरेन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे हम लोग। ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, काफी सारे बच्चे इसमें गलती कर गए होंगे। Yes Harikeshwar ji, very good afternoon, सभी का वेलकम गाइस, ठीक है, सभी का वेलकम। और यार सभी लोग जितने लोगों ने अभी भी अटेंडेंस मार्क नहीं की, मैं सभी को बोलूंगा कि एक बार अटेंडेंस तो मार्क ही कर ही दें, ठीक है। विदाउट अटेंडेंस कोई भी नहीं रहेगा। Everyone yes, first of all mark the attendance and yes share the session, ठीक है। अटेंडेंस को मार्क कर दीजिएगा और सेशन भी कर दीजिएगा प्यारे बच्चों, ठीक है। पूछ रहा है कि चंद्रनगर, ठीक है, हाँ, चंदन नगर को सोलह सौ तिहत्तर में एक फ्रांसीसी देश के रूप में स्थापित किया गया था। बंगाल के तत्कालीन नवाब से हुगली के नदी के दाहिने तट पर एक व्यापारिक चौकी स्थापित करने की अनुमति प्राप्त की थी, ठीक है। जरा सही बताइएगा कि इसमें से राइट आंसर क्या होगा, कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर सही कर पाते हैं, एवरीवन। तो अभी इससे जुड़ा हुआ हम लोग सवाल कर चुके हैं गाइस, ऐसा लग रहा है ये पहले सवाल हो चुके हैं सोनाली जी, मुझे तो नहीं लग रहा है ऐसा, ठीक है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दैट इज इब्राहिम खां, ये याद रखिएगा। अभी आपने पढ़ा सोलह सौ तिहत्तर में फ्रांसीसी उपनिवेश के रूप में स्थापित किया गया था तथा बंगाल के तत्कालीन नवाब इब्राहिम खान से हुगली नदी के तट पर एक व्यापारिक चौकी की स्थापना की गई। हुगली नदी आप सभी जानते हैं डिस्ट्रीब्यूटरी ऑफ गंगा है, और हुगली नदी पर जो कोलकाता जिसके किनारे लोकेटेड है, आपका भारत का सबसे पहला अंडर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट भी बनाया गया दोस्तों, ठीक है, अंडर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट। पूछ रहा है कि the British who obtain permission to start factory at Surat, तो वह ब्रिटिश राजदूत कौन था जिसने सूरत में फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति प्राप्त की थी, ठीक है। इसमें आपको सही आंसर बताना है कि वह ब्रिटिश राजदूत कौन था जिसने सूरत में फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति प्रदान की। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों that is very clear guys, ठीक है, yes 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 that is very clear है।
आपने पढ़ा होगा कि सबसे पहले आते हैं हॉकिंस, तो हॉकिंस आते हैं 1608 में। ये किससे आते हैं? हेक्टरशिप से आते हैं। और आपको मालूम है कि ये और जहांगीर से बातचीत करने के लिए ये फारसी भाषा सीखते हैं और ये जाते हैं, है ना, और जहांगीर के सामने फारसी में बात करते हैं, बोलते हैं जहां पना तू सिगरेट हो तोहफा कबूल करो, ठीक है। तो जहांगीर खुश हो जाता है और बोलता है कि वाह क्या बात, क्या बात, क्या बात, पधारो मारे देश अतिथि देवो भव। और ये कुछ गिफ्ट वगैरह भी देता है जहांगीर को, लेकिन दिक्कत क्या होती है कि ऑलरेडी जहांगीर के राज दरबार में पुर्तगाली भी थे और डच भी थे, तो डच और पुर्तगालियों के प्रभाव से जो हॉकिंस था ज्यादा सफल नहीं हो पाया। इसके बाद थॉमस रो आ गया, ये 1615 में आ गया। और आपको मालूम है कि एक चिट्ठी भी लेकर के आया ये, है ना। और चिट्ठी किसकी थी? आपने पढ़ा है कि उस समय के किंग जिनका नाम था जेम्स प्रथम, जेम्स प्रथम की चिट्ठी थी, है ना। और बिल्कुल बोला गया कि चिट्ठी आई है, आई है, लंदन से चिट्ठी आई है। तो ये जो गाना है शुरुआत से ही उन्हीं शब्दों से लिया गया था। और उसके बाद फिर फाइनली एक सफलता मिल जाती है और पहली फैक्ट्री आपने पढ़ी कि गुजरात में स्थापित होती है, दूसरी पटनम आंध्र प्रदेश में स्थापित होती है। अगला सवाल पढ़ेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो यार, जो वो गैब्रियल था, वो गैब्रियल था, ठीक है, वो गैब्रियल से। सही आंसर क्या होगा? आंसर हाँ बिल्कुल रेड ड्रैगन कह सकते हो या हेक्टर से बोल सकते हो। Who among the following, और वास्को डी गामा गैब्रियल से आया था और जो हॉकिंस है आपका रेड ड्रैगन या फिर आप इसको हेक्टर बोल सकते हो। निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला बनवाया? क्या बताएगा कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, विच वन इज राइट. काफी बेहतरीन क्वेश्चन है ये, ठीक है। भारत में पहला यूरोपीय किला और इसकी लोकेशन क्या थी? देखिए जब फोर्ट भारत में बनाए जाते हैं तो आपने पढ़ा होगा कि जो सबसे पहला फोर्ट बनता है एक मद्रास में बनता है और कोचीन में भी बनता है। जब भारत में गाइस, ठीक है, हाँ बिल्कुल एग्जाम तक ये हंड्रेड परसेंट राहुल बिल्कुल आपकी रेगुलर रहने वाली, हंड्रेड परसेंट रहने वाली गाइस, ठीक है। तो that is the right answer, option four is the right answer. तो भारत में आए कौन थे सबसे पहले? आपने पढ़ा है पुर्तगालियों की अगर मैं बात करने जाऊं तो इनके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट डेट है याद रखिएगा वो कौन सी है, चौदह सौ अंठानवे सबसे पहले आए। फिर आप देखेंगे दोस्तों कि 1510 में इन्होंने गोवा को कैप्चर कर लिया। फिर इनके लिए दूसरी इंपॉर्टेंट डेट कौन सी है, ये 1503 वाली, जब ये सबसे पहला अपना आ, कोर्ट स्थापित करते, फोर्ट स्थापित करते हैं दोस्तों। उसके बाद देखेंगे कि 1612 का इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, जब ये अंग्रेजों से पराजित होते हैं, ठीक है। फिर बाद में ये अपनी राजकुमारी कैथरीन का विवाह भी कर देते हैं, आपको मालूम होगा, चार्ल्स नाम के राजा से, और बॉम्बे को दहेज में दे देते हैं, ठीक है। और फिर आपको मालूम है कि फाइनली ये कब 1961 में भारत को छोड़, 1961, और ऑपरेशन विजय चलाना पड़ता है इनके खिलाफ में, ऑपरेशन विजय। अगला सवाल देखिए पूछा गया है दोस्तों कि the battle of Bedra was fought between the British army and the Dutch army, ठीक है। आई होप कि ये ऑलरेडी हमने किया हुआ है और इसमें ज़्यादा कोई अब कंफ्यूजन की बात नहीं है, ऑलरेडी डन, हम इस तरह का सवाल कर चुके हैं गाइस। जल्दी से बताइएगा जरा फटाफट कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। सत्रह सौ चौंसठ है, साठ है, बहत्तर है या फिर उनसठ है। दोस्तों ये जो युद्ध पढ़ते हैं ये कौन सा है? बेदरा का है। साठ आपने पढ़ा होगा दोस्तों, ये जो साठ युद्ध है ये कौन सा है? वांडीवास का युद्ध है। और जब मैं चौंसठ की बात करता हूँ तो चौंसठ आपने पढ़ा होगा दोस्तों कौन सा युद्ध है? ये आपका बक्सर का युद्ध है। बक्सर, वांडीवास, वेदरा सभी के सभी आपके डन है, ठीक है। अगला सवाल चले हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें दोस्तों। <clears throat> डच को जाना पड़ा वापस, जी हाँ डच को भी जाना पड़ा, सभी को जाना पड़ा, डच को भी जाना पड़ा, डेनिश को भी जाना पड़ा, फ्रांसीसियों को भी। पूछा गया वास्को डी गामा भारत में कहाँ पर उतरा था, जरा बताइएगा कि विच वन इज राइट. तो ये तो यार बहुत सिंपल है, जरा बता दीजिएगा कहाँ पर उतरा था। देखिए ये आपको मालूम है कि ये केप ऑफ गुड होप के रास्ते होता हुआ यहाँ से आया, यहाँ पहुंचा, यहाँ से इसने देखा कुछ व्यापारी हैं जो भारत की ओर व्यापार करने जाते हैं बड़े बड़े जहाज़ों को लेकर के। तो माना गया है, बताया गया है कि वास्को डी गामा जब गया था तो इसका जो जहाज़ था वो अपने आप में काफ़ी छोटा था, और ये जो भारतीय व्यापारी थे इससे भी कई बड़े बड़े जहाज़ों से व्यापार करते थे। तो ये जो टाइम पीरियड है ये चौदह सौ अंठानवे, और आपको मालूम है कि ये कालीकट पहुंचता है, कालीकट, और कालीकट का राजा जो जमोरिन होता है ये वेलकम करता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है that is option three is the right answer. फिर वास्को डी गामा जमोरिन को बोलता है कि रातों रात पैसा डबल हो जाएगा, तो पहले वो मानता नहीं है, उसको लगता है कि ये तो हंस मतलब मजाक कर रहा है। वो बोलता है नहीं अच्छा रातों रात पैसा डबल हो जाएगा, अमीर हो जाओगे। बोलता है कैसे करोगे? बोलते मैं वापस आके बताता हूँ। और जो भी चीजें भारत से खरीदता है वो साठ गुना दामों पर बेचता है। तो ये बात सबसे पहले भारत में ना फैल करके अंग्रेजों में, यूरोप में फैल जाती है कि भारत जाने पर रातों रात पैसा डबल हो जाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, इजीली आई होप कि आप आंसर कर पा रहे होंगे। अठारह सौ तैंतीस की बात हो रही है, चार्टर्ड अधिनियम। ठीक है दोस्तों, चार्टर्ड अधिनियम कितने हैं? चार्टर्ड अधिनियम की मैं बात करने जाऊंगा इस, तो चार्टर्ड जो एक्ट अभी तक हमने पढ़े हैं, सबसे पहले पढ़ते हो आप दोस्तों सत्रह सौ कौन सा है, तिरानवे, उसके बाद पढ़ते हो दोस्तों अठारह सौ तेरह, उसके बाद पढ़ते हो अठारह सौ तैंतीस और फिर पढ़ते हो अठारह सौ तिरपन। ये जितने भी है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सत्रह सौ तिरानवे सबसे पहला, फिर बीस साल में रिव्यू हुआ अठारह सौ तेरह, ईस्ट इंडिया कंपनी की जो मोनोपोली होती है ट्रेड में वो खत्म हो जाती है, चाय और चाइना के साथ व्यापार को छोड़।
भारत में जो मिशनरीज होती हैं लीगली अलाउ किया जाता है, है ना। और फिर दूसरा हम लोग पढ़ते हैं 1813 में एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट होता है, आपने पढ़ा होगा 1813 का बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़ा होगा दोस्तों कि 1813 में एक लाख रुपए एजुकेशन के लिए भी दिया जाता है। फिर 1833 में विलियम बेंटिक आपके पूरे भारत के गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनते हैं, सिविल सर्विसेज का एग्जाम कंडक्ट करने का ट्राई करते हैं, लेकिन वो एग्जाम कंडक्ट करने का जो ट्राई होता है वो फेल हो जाता है, अटेम्प्ट। अठारह सौ तिरपन डलहौजी के टाइम पीरियड पे होता है, वो आपने पढ़ा होगा दोस्तों। अगला सवाल है, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में सबसे पहला कारखाना कहाँ स्थापित किया था, जरा बताएंगे सभी लोग। वेरी गुड वेरी गुड, क्या बात है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सती सिस्टम अठारह सौ उनतीस में बिल्कुल खत्म हुआ। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के बाद चार्टर्ड एक्ट की पूरी लाइन बता दी मैंने। फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अंठावन, फिर मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म उन्नीस सौ नौ, डाइचरी लॉ या फिर मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड उन्नीस सौ उन्नीस और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस और उन्नीस सौ सैंतालीस इंडिपेंडेंस एक्ट, ठीक है। तो गाइस दोस्तों इसका जो राइट आंसर है that is सूरत। अब एक चीजें देखनी पड़ेंगी आपको, ठीक है। आखिर आपने पढ़ा कि ये जो ब्रिटिश थे और जो फ्रांसीसी थे, इनके बीच में सबसे बड़ा युद्ध होने का कारण क्या था भाई? देखिए, जब आपने देखा होगा कि किसी के सामने आप एक रोटी फेंक दीजिए, अब खाने वाले दो लोग बैठे हैं जो नजर गड़ाए रखे हुए, तो दोनों आपस में लड़ना शुरू कर देंगे। मतलब प्रॉफिट की जो लोकेशन है वो एक ही है, इंडिया। सभी प्रॉफिट करना चाहते हैं, सभी रातों रात पैसा डबल करना चाहते हैं, है ना। तो अंग्रेजों ने भी अपनी फैक्ट्री सूरत में स्थापित की, आपने पढ़ा, इन्होंने भी अपनी फैक्ट्री सूरत में स्थापित की। ये भी फैक्ट्री अपनी मसूलीपट्टनम लेकर के आएंगे और सेम लोकेशन ये भी के आ जाएंगे। सबको पैसा कमाना है। और आपको मालूम है कि उस समय के अंग्रेजों के पेरेंट्स भी चाहते थे कि उनका बेटा के परिवार के लोग भारत में जाकर के जॉब करें, बिजनेस करें। कि भारत में जो था उस समय अधिकारी करप्शन भी कर सकते थे, प्राइवेट ट्रेड भी कर सकते थे और कंपनी से भी जोड़ करके काम कर सकते थे, यानी कि कई तरीके से पैसा कमा सकते थे। कई लोग तो जो भारत में आए बिल्कुल एकदम फकीरी की हालत में आए, तो जब भारत से वापस गए तो इतना सारा वेल्थ लेकर के गए कि British parliament house of Commons ने उनके खिलाफ इंक्वायरी कंडक्ट करानी पड़ी और कुछ अधिकारियों को तो इंक्वायरी से बचने के लिए आत्महत्या तक करनी पड़ी दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है याद रखिएगा that is सूरत। तो फ्रेंच और अंग्रेजों के बीच में डिस्प्यूट का जो सबसे बड़ा कारण था वो ये था इंपीरियलिज्म आइडियोलॉजी, क्योंकि फ्रांसीसियों में लॉर्ड डुप्ले ने सबसे पहले इंपीरियलिज्म का आइडिया दिया और इसको जमीनी स्तर पर जो लागू किया वो लॉर्ड वेलेजली ने लागू किया, ठीक है। दोस्तों बिल्कुल अगर आप और भी डिटेल में पढ़ना चाहते हैं मेरे साथ और चाहते हैं कि हिस्ट्री को एक बार पढ़ करके फिनिश कर लें और रटने की जरूरत ना पड़े, तो आइए, इंतजार है आप सभी का। जुड़िए testbook सुपर कोचिंग कोर्सेज के साथ और बेहतरीन मौका है कि आप इन डिस्काउंट्स के साथ मेरे साथ जुड़ सकते हैं। आज ही इनरोल करें, डिस्क्रिप्शन में कोर्स की लिंक है, कूपन कोड आपके सामने। पूछा जा रहा है कि the treaty of Sugauli 1816 was signed between British and, तो ये किन के बीच में हुआ था? सुगौली की संधि। ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस।
इसको लेकर के आपने पढ़ा होगा गाइज, इसके लिए तो यार बहुत अलग प्रणाली है। देखो यात्रासन के लिए बहुत ही अलग प्रणाली है, उसके लिए मैं आपको विधि बताऊंगा कि ये जो यात्रासन होता है या रिवीजासन होता है वो कैसे करते हैं और किस टाइम पे करते हैं। क्या मैं किसी दिन इसका सीक्रेट आपके साथ शेयर करूंगा, जब ज़्यादा लोगों की डिमांड आएगी तो शेयर करना पड़ेगा मुझे। तो ये दोस्तों आपको मालूम है कि ये ऑलरेडी न्यूज में बनी रहती है। ये हुई थी नेपाल के साथ, साथ आप कह सकते हैं इनडायरेक्टली। और नेपाल के प्रधानमंत्री है, नेपाल की पॉलिटिकल पार्टीज हैं, कई बार बोलती रहती हैं कि भाई साहब इस संधि में हमारे साथ गड़बड़ हुआ। भारत के कई हिस्से पर क्लेम करते रहते हैं कि बिहार हमको बिलोंग करता है, अयोध्या हमको बिलोंग करता है, उत्तराखंड हमको बिलोंग करता है, सिक्किम हमको बिलोंग करता है। कहने में क्या जाता है। तो आपने डिस्प्यूट पढ़े होंगे, काला पानी, लिपुलेख, लिम्पियाद्री, नेपाल को लेकर के दोस्तों, ठीक है। तो ये नेपाल के साथ हुई थी 1816 में, ठीक है। पूछा जा रहा है कि by which one of the following act was the governor general of Bengal designated as the governor general of India. ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, जरा बताइएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। वेरी गुड गाइस, ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। देखिए आपने इसके लिए कुछ चीजें पढ़नी पड़ेंगी। सबसे पहले जो आपका रेगुलेटिंग एक्ट है 1773 का, उसके बाद इन पावर चेंज करने के लिए जो एक्ट पॉपुलर हुआ वो हुआ 1833 का, फिर इसके लिए बाद है अठारह का, और फिर है आपका 1947 का। दोस्तों देखिए सबसे पहला जो बना बंगाल का governor, that was the Lord Clive. Lord Clive was the first governor of Bengal, ये आप सभी जानते हो, है ना, प्लासी के और बक्सर के युद्ध। फिर लॉर्ड क्लाइव की जो पोस्ट थी वो गवर्नर की थी, फिर गवर्नर को क्या बना दिया गया, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, तो वारेन हेस्टिंग्स बन गए रेगुलेटिंग एक्ट में। फिर गवर्नर जनरल को बनाया गया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, तो आपके विलियम बेंटिक बन गए। फिर जब विद्रोह हुआ, रिवॉल्ट हुआ अठारह सौ सत्तावन तक का, तो गवर्नर जनरल को बनाया गया वायसराय ऑफ इंडिया, तो आपको मालूम होगा लॉर्ड कैनिंग आखिरी गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया और प्रथम वायसराय। फिर आपको मालूम है कि जब देश स्वतंत्र हुआ, माउंटबेटन प्लान के तहत पार्टीशन हो गया। स्वतंत्र स्वतंत्रता अधिनियम के बाद जो पहला स्वतंत्र भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया वो माउंटबेटन को, और माउंटबेटन के जाने के बाद प्रथम भारतीय और आखिरी भारत का जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया इंडिपेंडेंट इंडिया का, सी राजगोपालाचारी, जो कि सबसे पहले आपके भारत रत्न अवार्ड विनर भी हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, आई होप कि आपने सभी पढ़ा होगा दोस्तों, that is a chartered act 1833, ठीक है। तो जितना भी मैं आपको ये एक्सप्लेन कर रहा हूँ और आपको पीपीटी में लिख रहा हूँ ना गाइस, उम्मीद करता हूँ कि ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियरी रहता होगा, है ना, बहुत बेनिफिशियरी रहता होगा। तो ये कभी मत सोचा करिए कि हम लोगों ने एक घंटे में 40 से 50 क्वेश्चन किए। एक्चुअल में जब आप ओवरऑल काउंट करने जाओगे ना, ये बहुत बल्क में आपको देखने को मिलेगा और रिवीजन पूरा होता चलेगा। पूछा जा रहा है कि who devised a new land revenue system called Mahalwari system. ये ऑलरेडी इस पर कई बार बातचीत हुई है, इस पर हमारा हजार बार डिस्कशन हुआ है और मैंने आपको कई बार देखिए इस बारे में बताया कि हम लोग तीन लैंड रेवेन्यू सिस्टम पढ़ते हैं। एक लैंड रेवेन्यू सिस्टम है आपका परमानेंट सेटलमेंट, एक आपने पढ़ा होगा और महलवारी सिस्टम, और एक आपने पढ़ा होगा दोस्तों रैयतवारी सिस्टम। एक प्रथा है, एक महलवाड़ी प्रथा है और एक परमानेंट सेटलमेंट। अंग्रेजों ने भारत का जो एग्रीकल्चर सिस्टम है सबसे ज्यादा बर्बाद किया। भारत के एग्रीकल्चर सिस्टम को जो सबसे ज्यादा डिस्ट्रॉय करने का क्रेडिट जाता है तो वो जाता है अंग्रेजों को ही जाता है, ठीक है। इस क्वेश्चन में जो सही आंसर हो जाएगा याद रखिएगा लॉर्ड मैकेंजी। तो देखिए दोस्तों सभी के नाम ही लिख देता हूं इसके साथ, तो आई होप कि आपको ज्यादा बेहतर समझ पाएंगे। पहले इसको देख लीजिए। अगर आप ये परमानेंट सेटलमेंट की बात करें, यहाँ पर रैयत वारी की बात करने जाएं, यहाँ पर महलवारी की, दोस्तों याद रखिएगा ये जो महलवारी सिस्टम है ये कौन लेकर के आए थे? मैकेंजी। रैयतवाड़ी कौन लेकर के आए थे? थॉमस मुनरो। और ये परमानेंट सेटलमेंट कौन लेकर के आए थे? ठीक है, जिनको फादर ऑफ सिविल सर्विसेज भी बोला जाता है दोस्तों। ठीक है, अगला सवाल है सत्रह सौ तिरानवे में जब स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया तब बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? अब इसका आंसर बहुत क्लियर है। किसी भी व्यक्ति ने अगर सच में गलत किया है इस सवाल को, भाई साहब फिर ठीक नहीं होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, कोई भी गलत नहीं करेगा। अभी जस्ट लास्ट क्वेश्चन मैंने एक्सप्लेन किया है, इसलिए मैं बोलता हूं कि जो एक्सप्लेनेशन पार्ट है वो बहुत ध्यान से समझना होगा। अगर आपने एक्सप्लेनेशन को भी कर लिया ना तो आप बहुत सारे क्वेश्चन आसानी से एग्जाम में सही कर ले जाएंगे, ठीक है। और इस बात के गवाह है वो बच्चे हैं जो ऑलरेडी रेगुलर मेरे साथ पाँच से छः महीने में जुड़े हुए हैं। तो आपने लंबा टाइम देना पड़ेगा जुड़ने के लिए, है ना, समझना पड़ेगा कि किस तरीके से चीज़ों को करना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दैट इज ऑप्शन, ठीक है, yes four is the right answer, ठीक है। चलिए अगले सवाल में चल रहे हैं। पूछा जा रहा है कि सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में जब स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था तब बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? ठीक है, क्वेश्चन का महलवारी तो हमने कर लिया ना, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? विच वन इज राइट? सब मालूम है कि we are talking about the Cornwallis, father of civil services भी हैं दोस्तों, ठीक है। लॉर्ड विलियम बेंटिक जो सती प्रथा के सुधार के लिए जाने जाते हैं, जो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के नाम पर जाने जाते हैं और बंगाल के लास्ट गवर्नर जनरल के नाम पर जाने जाते हैं, जिन्होंने सबसे पहले सिविल सर्विसेज एग्जाम कंडक्ट करने का प्रयास किया। महिलाओं की स्थिति, इन्फेंटिसाइड आप कह सकते हैं, ठगी प्रथा, इन सभी को बंद करने का ट्राई किया दोस्तों, ठीक है। माउंटबेटन आपने पढ़ा है कि माउंटबेटन प्लान के तहत बंटवारा हुआ था, ठीक है। और लॉर्ड रिपन जो बहुत सारे सुधारों के लिए जाने जाते हैं, इन्होंने प्रेस पर जो प्रतिबंध थे उनको किया। फिर आपने पढ़ा होगा दोस्तों जो आर्म्स एक्ट था ये सब उन्हीं के समय पर थे, और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, और एक स्थानीय सुधारों के पितामह भी बोले जाते हैं। और अठारह सौ इक्यासी में जो भारत में सबसे पहला सिस्टमेटिक और रेगुलर कह सकते हैं कि आप सेंसस हुआ था, वो लॉर्ड रिपन के समय में ही हुआ था। पूछा गया दोस्तों कि सत्रह सौ उन्यासी में मराठों ने बड़गांव की संधि समझौता किसके साथ की थी? जरा बताइएगा कि इसमें से सही आंसर क्या होगा, विच वन इज करेक्ट. चलिए भाई, बहुत सारे लोगों के आंसर आ रहे हैं लगातार, बहुत बढ़िया है, इसी तरीके से लगे रहें, करते रहें। अच्छा, और जो नए नए लोग जुड़ते चले जा रहे हैं उनको बता दूं कि ये सेशन डेली होता है, मंडे टू फ्राइडे, और आप एक बजे मेरे साथ डेली जुड़ करके जुड़ करके पढ़ सकते हैं। दोस्तों जरा बताइएगा किस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, मच करेक्ट। उम्मीद है कि आवाज़ ठीक होगी अभी, सब कुछ ठीक है। डोंट वरी गाइस, मैं देख लेता हूँ बफरिंग है या नहीं है। हाँ एक बार चेक कर लेते हैं, कोई देखिएगा जरा और बताएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो ऑप्शन करेक्ट, क्वेश्चन में जो राइट आंसर हो जाएगा that is option three is the right answer. अभी ठीक होगा, बीच में थोड़ा हुआ था नेटवर्क का इशू। नहीं नहीं <laughs> ऐसा बिल्कुल मत करिएगा, है ना। और अगर आप ऐसा करते भी है तो ऐसी बिल्कुल जो ये ट्रिक है ये भारत से बाहर बिल्कुल मत जाने दीजिए ना। बाकी और ऐसे पब्लिकली कमेंट में तो बिल्कुल मत लिखिए, वरना फिर ये लोग भी आपके इस मेथड को कॉपी कर लेंगे और सारे सभी लोग सेलेक्ट हो जाएंगे। ऐसे बिल्कुल मत करिए गाइज। पूछा गया है दोस्तों कि which among the following British official initiated the policy of paramountcy. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा और किस ऑप्शन पर चले जाए? रॉबर्ट क्लाइव है, लॉर्ड माउंटबेटन है, विलियम बेंटिक है या फिर लॉर्ड हेस्टिंग है। One is right. Simple है, इजीली आंसर हो सकता है। मुझे लगता है कि इसका आप बिल्कुल सही तरीके से आंसर कर सकते हैं सभी लोग।
माउंटबेटन है या फिर लॉर्ड हेस्टिंग है। और इस क्वेश्चन राइट आंसर आएगा, यहाँ पर हम लोग जो सही आंसर टिक करेंगे that is option right. Next question देखिएगा जरा, पूछा जा रहा है भारत में दास प्रथा किस गवर्नर के जनरल के समय में खत्म हुई थी? Slavery system, slavery in India was abolished by the which governor general? No no not Cornwallis. Cornwallis ने सती प्रथा को बंद किया, वुमेन इन्फेंटिसाइड जो था, वुमेन सप्रेशन था, उसको बंद किया, ठगी प्रथा को बंद किया। ठीक है, में से जो राइट आंसर है याद रखिएगा दैट इज ऑप्शन, हाँ second is the right answer, Lord Ellenborough. ठीक है, Lord Ellenborough. Now next question, against whom was the battle of Plassey was fought? Battle of Plassey, बेहतरीन क्वेश्चन। तो आपको मालूम है कि सिराज थे इसमें, सिराजुद्दौला, और इनका वफादार व्यक्ति का नाम क्या था? मीर जाफर, ने अपने राजा को ही धोखा दिया, वर्सेस ब्रिटिश। राइट आंसर क्या हो जाएगा guys? That is option second, Sirajuddaula. हाँ, सिराजुद्दौला जरूर पढ़ के चले जाइएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों निजाम हैदराबाद के थे, निजाम अवध के तो थे नहीं। अगर किसी व्यक्ति ने ऑप्शन ए को टिक किया है तो बहुत ही गलती की है। ठीक है, हाँ दामाद भी कह सकते हो और वफादार भी कह सकते हो। ठीक है, तो अगर आप इतिहास उठा करके देखोगे ना, इतिहास में दामादों ने बहुत धोखे दिए हैं। राजा कई कई बार अपने खास तौर से दामाद से बहुत डरता था, है ना, या गुलाम से बहुत डरता था, विद्रोह कर देते थे। जैसे आप देखो जलालुद्दीन खिलजी की हत्या उसी के दामाद या भतीजे ने ही की। इसी प्रकार से कुतुबुद्दीन ऐबक जिसके बेटे आराम शाह की हत्या उसी के दामाद या गुलाम इल्तुतमिश ने की। इसी प्रकार से आप देखोगे सिराजुद्दौला, उसके बाद मीर जाफर, मीर कासिम, तो सभी ने एक दूसरे को धोखा दिया। ठीक है, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ना, that is a option four is the right answer, that is a education policy. Education policy. तो आप पढ़ेंगे कि जो मेडाइवल इंडियन हिस्ट्री है ना, उसमें कई राजा ने अपनी बेटियों के विवाह नहीं किए, सिर्फ इस वजह से कि ऐसा ना हो कि शादी कर देने के बाद कोई दामाद राजा की ही हत्या कर दे और पूरे साम्राज्य पर कब्जा कर ले। कई राजकुमारियों की मैरिज नहीं की।
एजुकेशनल पॉलिसी है, जुडिशियल रिफॉर्म है, सिविल सर्विसेज रिफॉर्म है, या फिर फेमाइन पॉलिसी है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, विच वन इज राइट? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था that is option four is the right answer. ठीक, ऑप्शन राइट। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसने सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की? वेरी इंपॉर्टेंट, मैं इस क्वेश्चन को very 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 important category में डालता हूं। ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसमें इसको हजार बार रिपीट नहीं किया जा चुका है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। रोशन बोल रहे दामाद को गुलाम बनाओगे तो यही होगा। अरे वो तो गुलाम का गुलाम है, स्लेवरी ऑफ स्लेव्स बन जाते हैं। <laughs> तो जो राइट आंसर है that is a yes, option one is the correct answer. ठीक है, याद रखिएगा विलियम जोन्स। ठीक है, विलियम जोन्स सभी ने पढ़ा होगा दोस्तों। राजा राममोहन राय ने आत्मीय सभा और ब्रह्मो समाज की स्थापना की थी, है ना। और यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है that is option one is the right answer. चलिए अगला सवाल देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की पूछ रहे हैं दोस्तों कि who among the following establish the factory at Sutanati and the zamindari of three villages of Sutanati, Govindpur and Kolkata. आपको मालूम होगा कि आज के समय में जो बंगाल स्थापित हुआ है, यानी कि कोलकाता जो बना है, मॉडर्न आप कोलकाता पढ़ते हो, मॉडर्न कोलकाता का निर्माण इन तीन गांवों को मर्ज करके हुआ है। मॉडर्न कोलकाता पढ़ते हो, इन तीन गांवों को मर्ज करके ही उसका कैप्टन हॉकिंस है, फ्रांसिस्को कैरोन है, ठीक है, फ्रांसिस डे है, या फिर जॉब चारनॉक है। और ये याद रखिएगा जॉब चारनॉक। तो इनके समय में तीन विलेजेस को क्या किया जाता है, याद रखिएगा, मर्ज करके कोलकाता का निर्माण होता है। ये कभी सवाल आता है कि सुतानाती, गोविंदपुर और ये कालीकता, इन तीनों को मर्ज किया गया और आधुनिक किसका निर्माण किया गया, कोलकाता शहर का। आधुनिक जो आप कोलकाता शहर पढ़ते हो तो ये इन्हीं के मर्जर के बाद ही निर्माण हुआ। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, पूछा जा रहा है कि in which act yearly one lakh was allocated for the education of Indians. किस अधिनियम में वार्षिक रुपए भारतीयों की शिक्षा के लिए एक लाख आवंटित किया गया था? इसका सही आंसर क्या होगा? <clears throat> चार्टर्ड एक्ट 1813 है, और रेगुलेटिंग एक्ट 1773 है, पिट सिटी एक्ट 1784 है और चार्टर्ड रिन्यूअल एक्ट 1833 है।
अरे भाई अभी हमने बताया कि <clears throat> ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली एंड हो जाती है, और जो कह सकते हैं कि आप मिशनरीज होते हैं, क्रिश्चियन मिशनरीज, उनको परमिशन मिल जाती है भारत में धर्म को प्रोपोगेट करने की। और एक आपने पढ़ा एक लाख पैसा दिया जाता है, लेकिन खर्च नहीं होता है, पैसा दिया जाता है, ठीक है, नॉट स्पेंड इवन, ये पूरा का पूरा याद रखिएगा, कुछ भी इसमें से खर्च नहीं हुआ। 1853, 1833 सॉरी, 20 साल तक इसमें से चवन्नी खर्च नहीं हुई, 20 साल तक इसमें से चवन्नी खर्च नहीं हुई थी, तो बस दिया गया था, घोषणा कर दी गई थी, किया जाएगा। Under which act was the Supreme Court establish in India? तो भारत में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना किसके तहत हुई थी? अनूप जी बोल रहे हैं कि सर जी क्लास नॉट, यस बिल्कुल अनूप जी बिल्कुल। यार बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको मालूम है सुप्रीम स्थापना होती है और ये किसके तहत होती है? रेगुलेटिंग एक्ट, सुप्रीम कोर्ट। आपको मालूम है कि चार जजेस नियुक्त होते हैं, एक होता है चीफ और बाकी तीन होते हैं अदर्स। लेकिन मैंने आपको बताया कि इनकी इंपॉर्टेंस कम हो जाती है जब हाई कोर्ट आ जाते हैं अठारह सौ बासठ में। 1862 में आपके कोलकाता, बॉम्बे और मद्रास तीन हाई कोर्ट आ जाते हैं, तो इनकी इंपॉर्टेंस खत्म हो जाती है। फिर 1935 में जो भारतीय अधिनियम आता है उसके तहत एक फेडरल कोर्ट स्थापित होता है दिल्ली में, और स्वतंत्रता के बाद उसी फेडरल कोर्ट को फिर से सुप्रीम कोर्ट बना दिया जाता है। तो I hope की सब कुछ क्लियर है। अगला सवाल है, लॉर्ड डलहौजी द्वारा सर्वप्रथम व्यक्तिगत सिद्धांत कब लागू किया गया था? क्या ये बात हो रही है डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की? We are talking about the doctrine of lapse, राज्य हड़प नीति। तो आपको मालूम है कि राज्य हड़प नीति के तहत टोटल सेवन प्रोविंस इन्होंने कब्जा कर लिए थे और टोटल आप दोस्तों की टोटल सेवन प्रोविंस थे, तो अंग्रेज अपने अधिकार में ले लेते हैं। आरोप क्या था कि अगर किसी राजा रानी की कोई संतान होती तो ठीक है, अगर उस राजा रानी की कोई लीगल संतान नहीं है कानूनन, तो वह किसी को गोद नहीं ले सकते और उस राजा रानी के बाद वो पूरा का पूरा साम्राज्य अंग्रेजों के पास चला जाएगा, क्योंकि शांति व्यवस्था बनी रहनी चाहिए। और दूसरा आपने पढ़ा होगा अवध का मामला, तो अवध का जो राजा था उसके खिलाफ एक आरोप लगा था बैड गवर्नेंस, और बाकी जो है ये सात रियासतें, तो सबसे पहला जो लोकेशन था सतारा, तो याद रखिएगा किसमें मर्ज कर दिया गया था, ईस्ट इंडिया कंपनी में। अगला सवाल है, the first Anglo Maratha war ended with the treaty of, प्रथम जो आंग्ला मराठा वॉर था ये किस संधि के साथ खत्म हुआ था? पुरंदर, सालबाई, सूरत या पेरिस?
अब देखिए दोस्तों, आंग्ल मराठा की बात हो रही है, कॉमन सेंस है कि पेरिस की संधि होगी क्या, पुरंदर की संधि होगी क्या? पुरंदर की संधि हुई थी राजा जयसिंह और आपने पढ़ा होगा छत्रपति शिवाजी महाराज के बीच। पुरंदर नहीं होगा, पेरिस नहीं होगा, बचे आपके पास दो, बचे आपके पास दो। तो अब आई होप कि बहुत सिंपल सा है और इसमें से राइट आंसर हो जाएगा दैट इज अ सालबाई की संधि, ठीक है, दैट इज अ सालबाई, ठीक है। अगला सवाल है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने चीन में व्यापार का एकाधिकार खो दिया तब निम्नलिखित में से कौन सा अपवाद था? तो इसके लिए आपको चार्टर्ड एक्ट 1813 याद रखना पड़ेगा। अगर आपको चार्टर्ड एक्ट 1813 याद है तो आप आंसर कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं हो पाएगा गाइस। 1813 को याद करिएगा जरा, 1813, 1813। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा गाइस दैट इज चाय, और आपने पढ़ा है चाय का व्यापार। चाय के व्यापार को छोड़ करके लगभग आप देखेंगे बाकी सभी व्यापार में मोनोपोली खत्म हो जाती है। चलिए अगला सवाल है, तो चाय और चाइना का काफी इंपॉर्टेंट संबंध है। Which of the following act ended up <clears throat> the British East India Company rule in India <clears throat> और placed India under the crown of England? <clears throat> चलिए गाइस जरा बताइएगा किसका सही आंसर। सिंपल सा क्वेश्चन है, <clears throat> इजीली आंसर हो सकता है इसका, और आप में से सभी लोग ट्राई करिएगा तो आंसर भी मुझे लगता है हो जाना चाहिए। इसमें बोल दिया जाता है कि <clears throat> ईस्ट इंडिया कंपनी को कि अच्छा दुआओं में याद रखना, है ना, और ईस्ट इंडिया कंपनी को क्लियर क्लियर बोल दिया जाता है कि अब की बार विक्टोरिया की सरकार, और ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर को अठारह सौ अंठावन में ख़त्म कर दिया जाता है। और सीधे आपको मालूम है कि जो पार्लियामेंट था, ब्रिटिश पार्लियामेंट, उसके हाथ में पावर चली जाती है, ठीक है। रानी विक्टोरिया के समय में हुआ जब उन्होंने बोला कि अब की बार मेरी सरकार और no more East India Company की सरकार। That was the government of India act 1858। पूरी आर्मी को रीऑर्गेनाइज किया गया था, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को वायसराय बनाया गया था और ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्तियों को ख़त्म करके आपको किसको बना दिया गया था, क्वीन विक्टोरिया को दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के माध्यम से पहली बार केंद्रीय और प्रांतीय बजट को अलग किया गया था? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है उन्नीस, इंडियन काउंसिल एक्ट है अठारह सौ बानवे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है उन्नीस सौ, या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट 1861। जरा बताइएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा और आप लोग किस ऑप्शन के साथ जाएंगे। <laughs> तो आपको मालूम है दोस्तों कि हमारे देश में पहली बार केंद्रीय और प्रांतीय बजट जो रिप्रेजेंट किया जाता है वो है उन्नीस सौ उन्नीस। सबसे पहला बजट ही कब रिप्रेजेंट किया जाता है? अठारह सौ साठ। सबसे बजट ही अठारह सौ साठ में आता है, लेकिन मतलब थे उनके लिए अलग से बजट आ गया, वो कौन सा है? गवर्नमेंट ऑफ, इसको आप मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी बोल सकते हैं, और इसी को हमने डाइचरी लॉ भी नाम दिया, डाइचरी लॉ आपको याद होगा कि रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की बात की गई। अंग्रेजों ने काफ़ी अच्छा बनने का प्रयास किया इस अधिनियम का। कारण क्या था? प्रथम विश्व युद्ध। प्रथम विश्व युद्ध से उनको एक सबक मिल चुका था कि हमने अपने कॉलोनी कंट्री से अच्छे से बातचीत करना होगा, व्यवहार करना होगा। भारतीय नेताओं के साथ बातचीत हो, बात होती है, डिस्कशन प्रॉपर टॉक शुरू होता है, और एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की बात होती है, बाई कैमेरिकल सिस्टम की बात होती है, ठीक है, और ये अलग-अलग बजट आना शुरुआत हो जाता है। लेकिन एक्चुअल आपने पढ़ा होगा कि इसमें कुछ गलतियां थी कि जो रिजर्व पावर थी वो अंग्रेजों ने अपने हाथ में रखी, कुछ ऐसी शक्तियां थी जो अंग्रेजों ने सिर्फ अपने हाथ में रखी। पूछा गया कि which of the following princely state was annexed by the British under the pretext of misgovernment of Nawab. तो विच वन इज राइट? तो आपको अभी मैंने ऑलरेडी बताया बातों ही बातों में, जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स था उसमें सात प्रोविंस जो हैं डलहौजी ने ईस्ट इंडिया कंपनी में मर्ज कर दिए। सबसे पहला था सतारा अठारह सौ अड़तालीस में, कारण क्या था वो बता चुका। लेकिन जो अवध के राजा होते हैं, अवध के राजा आपने पढ़े होंगे दोस्तों, वाजिद अली शाह, फिर इसके बाद आपने आ, किसके बारे में पढ़ा होगा, तो नाम याद नहीं आ रहा है, क्या नाम था जिन्होंने लखनऊ से लीड किया था, हजरत महल, ठीक है, हाँ, तो that is option one is right. तो बैड गवर्नेंस का आरोप लगा दिया जाता है, ठीक है। पूछा गया कि when did Shuja ud Daula and Shah Alam sign treaty at Allahabad with Robert Clive. Shuja ud Daula और शाह आलम ने रॉबर्ट क्लाइव के साथ इलाहाबाद की संधि कब की थी? में से आप किस ऑप्शन को करने जाएंगे, which the right answer, the right answer, इसका सही आंसर क्या होगा? When did the Shuja ud Daula and Shah Alam sign treaties at Allahabad and Robert Clive? तो अभी ऑलरेडी आपने बात की है, ये की जाती है सत्रह सौ पैंसठ में, यानी कि बक्सर के युद्ध के बाद, ठीक है। और बिहार, बंगाल, उड़ीसा पर अधिकार हो जाता है अंग्रेजों का। निम्नलिखित में से किसने कंपनी को मैगा, किस, किसे कंपनी का मैग्ना कार्टा बोला जाता है? तो इलाहाबाद की संधि और बक्सर का युद्ध, या फिर क्वीन एलिजाबेथ ने जो चार्टर पास किया था सोलह सौ में, या फर्रुखसियर का फरमान, या फिर चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइस, ठीक है, इसका जो राइट आंसर है फर्रुखसियर का फरमान। तो फर्रुखसियर, देखो फर्रुखसियर ने बहुत ही मूर्खता भरा काम किया।
सबसे पहले तो टैक्सेशन में रिलैक्सेशन दे दिया, टैक्स देने की कोई जरूरत नहीं, बंगाल में तुम मेरी आदेश भर से जाके व्यापार कर सकते हो। और दूसरा जो था, इसने अंग्रेजों को मिंटिंग दिया कि अगर कोई भारतीय राजा अंग्रेजों को मिंटिंग के अधिकार दे देता है कि you can mint your own coin, आप खुद के सिक्के बनाइए और व्यापार करिए, तो मेरे हाथ में अधिकार ही आ जाएगा सिक्के मिंट करने का, तो फिर क्या होगा, सारी पावर मेरे हाथ में आ जाएगी। ठीक है, अगला सवाल देखेंगे, किस अधिनियम में भारतीयों की शिक्षा के लिए वार्षिक एक लाख रुपए खर्च किया गया था, और इसका आंसर आपने होमवर्क के तौर पर बताना है। वैसे ये सवाल हम लोग कर चुके हैं तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा आपको कोई डिफिकल्टी होगी। Please guys section and please like the session, share the session. बाकी डेली आप मेरे साथ एक बने रहिए, मंडे टू फ्राइडे हम लोग तरीके से बेहतर सेशन कवर करते हैं। पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पर, ज्वाइन कर लीजिएगा। और जी हाँ, अगर आप सच में प्रॉपर डिटेल में पढ़ना चाहते हैं ना, तो आइए मेरे साथ जुड़िए पेड सेशन में। और मैं जी हाँ परसों से आपकी हिस्ट्री ही शुरू करने वाला हूँ। जल्दी पेड बैच में आपकी हिस्ट्री स्टार्ट होने वाली है। आइए जुड़िए हमारे साथ। डेली लाइव क्लासेस हैं, डाउट सेशन है, प्रैक्टिस सेशंस हैं और सारे कोर्सेज की जानकारी वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। और कूपन कोड अभी आपका चल रहा है leap of the faith, extra दिन एक्स्ट्रा डिस्काउंट। कूपन कोड ये लगाएंगे तो जितने भी हमारे कोर्सेस हैं, तीन महीने, छः महीने, बारह महीने और चौबीस महीने के जो कोर्स लोएस्ट प्राइस में मिल जाएंगे विथ पी वाई क्यू बुक। ठीक है, चलिए मास्टर क्लासेस अभी नहीं हो रही हैं, मास्टर क्लास कुछ समय के लिए बंद की गई है और आने वाले टाइम पीरियड में हम लोग मास्टर क्लास कब होगी आपको जरूर, यस यस हाँ बिल्कुल रचित, जरूर शुरू करेंगे। ठीक है, चलिए बिल्कुल जरूर share. Thank you so much, thank you so much, thank you.